सो हेलो एवरीबॉडी, कैसे आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। मैं K. P Sant आप सभी का न्यू ब्लॉग में स्वागत करता हूं गाइस। तो देख सकते हैं रिठानी के स्टेशन तक मैंने पिछली वीडियो में दिखाया था और आज आपको दिखाने वाला हूं शताब्दी नगर और आपका ब्रह्मपुत्री, ब्रह्मपुत्री मेरठ सेंट्रल और भैंसाली नगर का स्टेशन। तो ना देर करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो आपको बता दूं गाइस, देख सकते हैं कि ये पिलर का स्ट्रक्चर खड़ा कर दिया गया है। इस पर पिलर कैप लगाए जाना है, इस पर स्ट्रक्चर भरा जाएगा। कंक्रीट की मदद से भर जाने के बाद में इस पर पियर कैप का काम किया जाना है। जैसा कि ये देखिए सरियाओं का जाल लगा दिया गया है, इस पर पिलर कैप का काम होना है। ये देखिए ये पिलर का स्ट्रक्चर खड़ा कर दिया गया है गाइस, तस्वीरें आप लोग देख सकते हैं। और ये स्टेशन आ जाता है गाइस शताब्दी नगर, मेरठ शताब्दी नगर का RRTS का स्टेशन आ चुका है। तो दोनों साइडों में देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन अभी चल रहा है तेज़ी के साथ में, क्योंकि इधर ये पाइलिंग मशीन लगी हुई है, पाइलिंग हो चुका है। अब इसको फाउंडेशन बना के और इसको पिलर ऊपर खड़ा किया जा रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये आपको बता दूं कि यहाँ पर गाटर लॉन्चिंग का काम सारा हो चुका है। अब इस पर जो काम चल रहा है वो चल रहा है फ्लोरिंग का और ये स्टेशन को आगे बढ़ाने का। तो देख सकते हैं दोनों साइड में ये गाटर लॉन्चिंग हो चुकी है और इस पर पड़ भी गए हैं। और देखिए यहाँ सेटरिंग लगी हुई है, ये पिलर भरे जा रहे हैं। अब यहाँ पर शताब्दी नगर का स्टेशन है। तस्वीर आप लोग देख सकते हैं कि ये अभी बस इतना ही काम हुआ है, ऐसा ही आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। और अब हम आगे के लिए बढ़ चुके हैं। और ये है सॉफ्रिक्स सॉफ्रिक्स मॉल जो कि मेरठ में आता है, शताब्दी नगर में गाइस। तो देख सकते हैं यहाँ पर आर पास अभी कोई काम नहीं हुआ है, आप लोग तस्वीरें देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर पाइलिंग मशीन द्वारा इस पर पाइलिंग की गई है। देखिए ये बिठाया जा रहा है पाइलिंग मशीन के द्वारा, अंदर ज़मीन में धसाए जा रहे हैं ये। और ये 106 फीट, 110 फीट, 100 जैसी ज़मीन होती है उसी हिसाब से इसमें पाइलिंग की जाती है। और पाइलिंग करके फिर इसको स्ट्रक्चर खड़ा किया जाता है नीचे ज़मीन में, स्ट्रक्चर नीचे ज़मीन में, फिर इसकी पाइलिंग की जाती है। पाइलिंग करके फिर इसका ऊपर का ढांचा खड़ा किया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पर अभी कोई पिलर अभी खड़ा नहीं हुआ है, यहाँ पर वर्क चल रहा है अभी शताब्दी नगर के, शताब्दी नगर और ब्रह्म ब्रह्म ब्रह्मपुरी ब्रह्मपुरी के बीच में गाइस कोई भी पिलर अभी खड़ा नहीं हुआ है। देख सकते हैं आप लोग तस्वीर है, ये हिस्सा अभी बचा हुआ है करीब एक किलोमीटर का पीछे पीछे का, और यहाँ से ये स्टार्ट हो जाता है। देख सकते हैं ये स्टार्ट हो गया है गाइस। ये देखिए ये पिलर बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, ये पहले ही कर लिए गए थे। अब इनको एक पिलर से दूसरे पिलर को कनेक्ट करना है, जो कि गाटर होता है उसको बीच में लॉन्च किया जाएगा, फिर उसके बाद में साइडों के ये पिलर भरे जाएंगे। तो आपको बता दूं कि ये लॉन्चर लगा दिया गया और यहाँ पर ये चार पांच पिलर इसने लॉन्चर ने कनेक्ट कर दिए हैं। और ये जा रहा है मेरठ सेंट्रल की तरफ, जो स्टेशन आएगा आगे। और मेरठ सेंट्रल से गाइस आपको बता दूं अंडरग्राउंड हो जाएगी। मेरठ सेंट्रल भी अंडरग्राउंड स्टेशन होगा और भैंसाली का अंडरग्राउंड स्टेशन होगा गाइस। तो ये 5.8 किलोमीटर की ये अंडरग्राउंड रहेगी रैपिड रेल गाइस। तो देख सकते हैं भारी भरकम लॉन्चर है, काफ़ी लंबा चौड़ा लॉन्चर है ये। और ये फ्लाईओवर आ जाता है ब्रह्मापुरी का गाइस। देख सकते हैं एक पिलर से दूसरे पिलर को किस तरीके से ये लॉन्चर कनेक्ट करता है, वो अपनी आंखों से देख सकते हैं गाइस। और ये स्टेशन पर चढ़ चुके हैं, देख सकते हैं यह पियर कैप का काम चल रहा है यहाँ पर इस फ्लाईओवर पर। तो कहीं कहीं इस पर पियर कैप लगा दिया गया है, कहीं कहीं अभी लगाए जा रहे हैं गाइस। तो यही काम चल रहा है मेरठ के अंदर गाइस। और मैं आप लोगों को पूरा ही वीडियोस के माध्यम से पूरा ही मेरठ में दिखाएंगे कि मेरठ में कहाँ तक ये RRTS जाएगी। तो आपको बता दें कि मे-, ये मेरठ के लास्ट में जो मोदीपुरम पड़ेगा, बिल्कुल लास्ट में उसका डिपो बनाया जाएगा। उससे पहले मोदीपुरम का स्टेशन आएगा, दौरली का स्टेशन आएगा, MIS का, और ये क्या नाम है आपका बेगमपुल का स्टेशन पड़ेगा गाइस। तो वो भी आप लोगों को दिखाएंगे अगली वीडियो में। तो आप लोग देखने के लिए बने रहिए K. P Sant के साथ में। और देख सकते हैं ये वर्कर यहाँ पर पिलर को जोड़ने का काम कर रहे हैं। देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें दोनों साइड में, क्योंकि यहाँ पर स्पेस कम है तो इस वजह से दोनों साइड में ये पिलर बनाए गए हैं। फिर ये एक पिलर से दूसरे पिलर को जोड़े जाएंगे गाटर द्वारा, इस पर गाटर लॉन्चिंग होगी। और ये आ जाता है ब्रह्मापुरी का स्टेशन गाइस, देख सकते हैं तस्वीरें। तो अभी यहाँ ब्रह्मापुरी का स्टेशन नहीं बना, फर्स्ट फ्लोर अभी काम ही चल रहा है इन पे। अभी ये तीन साइड में बनाए जाए, दो साइड बन गई है, तीसरी साइड ये लेफ्ट वाली है। तो देख सकते हैं ये मशीन लगी हुई है और देखिए ये पाइलिंग कर दी गई है। अब इसका पाइलिंग होकर और ये ऊपर का पिलर खड़ा कर दिया जाएगा गाइस। देख सकते हैं ये सेटरिंग लगी हुई है और इसको कंक्रीट की मदद से ये भरा जा चुका है गाइस। तस्वीरें अपनी आंखों से देख सकते हैं। और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए K. P Sant को लाइक शेयर कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप लोगों ने अभी तक तो कर लेना, नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही ब्लॉग्स K. P Sant आप लोगों के बीच में लाता रहता है गाइस। तो देख सकते हैं अभी काम चल रहा है ये पिलर बनाने का, तो कहीं कहीं पिलर बन चुके हैं, कंक्रीट हो चुका है, कहीं कहीं इन पे पिलर का जो रिंग होता है वो लगाया जा रहा है। फिर इसके बाद में सेटिंग लगा के इसको फिर ये कंक्रीट की मदद से भरा जाएगा। तो कुछ पिलर यहाँ पर ये बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं गाइस, तस्वीर आप लोग देख सकते हो। ये कुछ पिलर कनेक्ट हो चुके हैं ब्रह्मपुरी से आगे, और आगे आने वाला है मेरठ सेंट्रल का स्टेशन जो वहाँ से अंडरग्राउंड हो जाएगा। तस्वीर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर ये पिलर छोटे होते चले जा रहे हैं। देख सकते हैं आप लोग कि ये पिलर बिल्कुल छोटा हो गया, ये लास्ट पिलर है और यहाँ से स्टार्टिंग हो चुकी है अंडरग्राउंड मेट्रो की, RRTS की, रैपिड रेल की गाइस। यहाँ से अंडरग्राउंड चलेगा अब ये। और आगे आने वाला है आपको बता दूं फुटबॉल चौक, जो फुटबॉल चौक है वो आने वाला है और वो ही मेरठ सेंट्रल का स्टेशन बनाया जाएगा उसके नीचे। और आपको बता दूं ये कसम करीब 22 फीट नीचे ज़मीन के है गाइस, जो यहाँ पर बनाई जा रही है ये रैपिड रेल ज़मीन में अंडरग्राउंड जो चलेगी वो बहुत ही अंदर है। इसमें आपको बता दूं कि 80 सीढ़ियाँ बनाई गई हैं नीचे। 80 सीढ़ियों को मतलब लगा लो, लगा लो आप लोग के कि कितने नीचे होगी अंडरग्राउंड। ये 80 सीढ़ियों से उतर के नीचे ज़मीन में जाना पड़ता है तब जाकर सुरंग आती है। तो देख सकते हैं पहला स्टेशन पड़े पड़ेगा ये मेरठ सेंट्रल का अंडरग्राउंड, दूसरा होगा भैंसाली नगर का, तीसरा होगा बेगमपुल का गाइस। ये तीन स्टेशन पड़ेंगे जो कि अंडरग्राउंड होने वाले हैं। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर कोई भी काम नहीं चल रहा, यहाँ पर अंडरग्राउंड काम चल रहा है गाइस। ये मेरठ सेंट्रल और ये ब्रह्मापुरी से जैसे ही हम क्रॉस करेंगे वैसे ही मेरठ सेंट्रल के लिए चलेंगे। तो इस पर पाइलिंग हो रही है ज़मीन में और डी वाल बनाने का यहाँ काम चल रहा है दोनों साइड में। पहले डी वाल बनाए जाएंगे, फिर इसके बाद में ऊपर कंक्रीट किया जाएगा, मतलब इसका फ्लोरिंग का काम किया जाएगा। तो अभी यही काम चल रहा है। तो अभी आप लोगों को दिखाएंगे कि डी वाल कैसे बनाया जाता है, कितना लोहा लगता है, आप लोगों को अभी आगे देखने के लिए मिलेगा। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए, मेरठ तक बिल्कुल क्लियर किया जाए। और जैसे ही मोदीपुरम तक ये क्लियर हो जाएगा तो आपको बता दूं ये कॉरिडोर के K. P Sant के चैनल पर पूरा वीडियो देखने के लिए मिलेगा कॉरिडोर से रिलेटेड, जहां से ये स्टार्ट होता है और जहां ये कॉरिडोर ख़त्म होता है उसकी पूरी सीरीज आप लोगों को K. P Sant के चैनल पर देखने के लिए मिलेगा गाइस। और आपको बता दूं कि द्वारका एक्सप्रेस वे भी मैंने क्लियर किया है, वो भी आप लोगों को पूरी सीरीज देखने के लिए मिलेगी K. P Sant के चैनल पर। तो ऐसे ही ब्लॉग्स देखते रहो और ऐसे ही लाइक शेयर कमेंट करते रहो, ऐसे ही प्यार करते रहो। K. P Sant आप लोगों के बीच में ऐसे ही रेगुलर वीडियोस बनाकर आप लोगों के बीच में लाता रहेगा गाइस।
आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करोगे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा काम करने की कोशिश करूँगा और आप लोगों को दिखाने की मैं कोशिश पूरी पूरी करूँगा और आप लोगों को आगे देखने के लिए मिलेगा। आगे आगे जैसे ही और अच्छे से वीडियो देखने के लिए मिलेगी, क्वालिटी भी देखने के लिए मिलेगी, मेरी स्पीच भी मैं सुधार करने की कोशिश कर रहा हूँ तेज़ी के साथ में, तो वो भी आप लोगों को सुधार हो जाएगा। तो इंफॉर्मेशन आपको एकदम एग्जैक्टली इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलेगी गाइस। तो देख सकते हैं ये है मेरठ सेंट्रल, यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। आपको बताऊँ, ये देखिए डी बाल बनाने का, ये देखिए ये सरियों का जाल बनाया गया है जो कि ये पाँच फीट का है सरिया। चौड़ाई देख सकते हैं इसकी कितनी लंबी चौड़ी चौड़ाई है। उसके डी बाल बनाने का काम चल रहा है यहाँ पर। ये मेरठ सेंट्रल पे गाइस, यहाँ से अंडरग्राउंड ये हो चुकी है, तो इसे अभी डी बॉल बनाने का काम चल रहा है इस जगह पे गाइस। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो, ये हैवी हैवी क्रेनें लगी हुई हैं उठाने के लिए और इसको डी वाल बनाने के लिए। तो ऐसे ही ब्लॉग्स देखो K. P Sant के चैनल पर इंफॉर्मेशनल गाइस। और आपको बता दूं कि देखिए ये फुटबॉल चौक आ चुका है, आगे आगे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा फुटबॉल चौक। और यहाँ से ये घूम जाएगी राइट में, और राइट में आ जाने के बाद में देख सकते हैं दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन चल रहा है तेज़ी के साथ में। तो यहाँ पर जाम जाम भी बहुत ज़्यादा रहता है, स्लो डाउन लगा ही रहता है। तो देख सकते हैं ये अंडरग्राउंड है, ये अंडरग्राउंड चल रही है गाइस। और ये देख सकते हैं फुटबॉल चौक आ चुका है यहाँ पर। और ये मेरे लेफ्ट में बागपत के लिए चला जाता है और राइट में ये मोदीपुरम के लिए चला जाता है गाइस। देख सकते हैं ये बागपत बागपत का ही बोर्ड लग रहा है, बागपत के लिए ही, इसे बागपत चौक भी बोला जाता है। तो यहाँ से हम निकलते हुए जा रहे हैं और दिखाते हुए आपको चल रहे हैं। देख सकते हैं ये अंडरग्राउंड काम चल रहा है RRTS का, क्योंकि यहाँ अंडरग्राउंड दौड़ेगी। देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। और ये स्टेशन आने वाला है भैंसाली बस स्टैंड जो मेरठ में आता है, वहीं पे एक स्टेशन बनाया जा रहा है भैंसाली का। दोनों साइड में देखिए पाइलिंग की जा रही है, क्रेन मशीन लगी हुई है, पाइलिंग कर रही है। अभी यहाँ पर कोई पिलर खड़ा नहीं हुआ है। और देखिए ये जा रहा है जो इसमें सुरंग में जो लगाए जाते हैं वो जा रहे थे ट्रक में रखे हुए। और देखिए ये भैंसाली की तरफ से ये गाड़ियाँ आ रही हैं, बसें, देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें, क्योंकि यहाँ से ये स्टार्ट हो जाता है। ये देखिए ये भैंसाली में बस स्टैंड है और यहीं पर ये RRTS का स्टेशन बनाया जा रहा है। ये देखिए भैंसाली स्टेशन देख सकते हैं, ये बनाया जा रहा है गाइस।
तो ये बस स्टैंड है मेरठ का भैंसाली, और वहीं पे RRTS के स्टेशन बनाया जा रहा है। और आप लोग बताना कि ये वीडियो कैसा लगा। देखिए ये है bus stand Bhaishali Meerut Uttar Pradesh India, और यहीं पर स्टेशन बनाया जा रहा है गाइस। और इसके आगे पड़ेगा बेगमपुल, उसका स्टेशन आपको अगली वीडियो में देखने के लिए मिलेगा। तो ऐसे ही ब्लॉग्स देखने के लिए K. P Sant को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो कर लेना। नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही ब्लॉग्स मैं आप लोगों के बीच में लाता रहता हूँ और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता हूँ। तो देख सकते हैं ये वैशाली है दोनों साइड में, और देख सकते हैं यहाँ पर कि किस तरीके से ये जाम का सामना करना पड़ता है यहाँ के लोगों को, क्योंकि ये rapid rail बनाई जा रही है तो इस वजह से यहाँ पर इतना जाम रहता है गाइस। आप लोग ये क्योंकि घनी मार्केट है यहाँ पर, बहुत ज़्यादा घनी बस्ती है। और ये हम निकलते हुए जा रहे हैं आगे के लिए गाइस, और आगे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा बेगमपुल और आपका MIS colony और दौरली के स्टेशन आपको अगली वीडियो में देखने के लिए मिलेंगे गाइस। तस्वीरें आप लोग देख सकते हो, नज़ारे देखो कितने खूबसूरत हैं यहाँ के। ये देखो नज़ारा देखो क्या चमक रहा, दोनों साइड में मार्केट है। तो यहाँ तो इतना जाम नहीं है, लेकिन पीछे बहुत ज़्यादा जाम रहता है। जिधर से हम आए अभी उधर ऐसा समझो वो जाम वाला इलाका ही है मेरठ का, जो कि बहुत ज़्यादा जाम रहता है वहाँ पे। तो यहाँ से हम निकलते हुए आगे के लिए जा रहे हैं, देखिए, और आगे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा गाइस। तो ऐसे ही ब्लॉग्स देखो K. P Sant के चैनल पर, और आप लोगों ने अभी तक लाइक शेयर कमेंट नहीं किया तो कर देना। नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही ब्लॉग्स देखने के लिए K. P Sant को लाइक शेयर कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा गाइस, देख सकते हो। और मेरे से पिछली वीडियो में एक गलती हो गई थी गाइस से कि मैंने स्टेशन आगे पीछे बता दिए थे, तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ, आगे से ऐसी गलती नहीं होगी। मुझे कमेंट करके बता रहे थे, तो ऐसी गलती आप आगे से नहीं होगी। कोशिश मैं यही करूँगा कि मेरे से गलती ना हो, लेकिन जो भी गलती होती है वो आप लोग बता देते हो तो मुझे पता भी चल जाता है कि मैंने कहाँ पे किस जगह गलती की है, किस चीज़ के लिए गलती कर रहा हूँ मैं, वो सब कुछ समझ में आता आता है। तो आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहो, ऐसे ही प्यार करते रहो गाइस। मैं आप लोगों के लिए कोशिश करूँगा कि मैं कोई गलती नहीं करूँ। तो चलिए आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत गाइस। मिलते हैं किसी नई वीडियो।